तो आज हम समझते हैं कि Political Science का ugc net का एग्ज़ाम निकालने के लिए आप कैसे प्रिपरेशन कर सकते हैं। जैसा कि आपने सिलेबस गो थ्रू किया होगा, आपके पास टेन यूनिट्स, तो हर यूनिट को पढ़ने का, समझने का एक अलग तरीका है। हमें समझना पड़ेगा कि हर यूनिट किन टॉपिक्स पे फोकस करती है और उन टॉपिक से किस तरीके के क्वेश्चंस आए हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमारे पास पहली यूनिट है पॉलिटिकल थियोरी, राजनीतिक सिद्धांत। इसके अंदर किसकी बात करी गई है? मेन कॉन्सेप्ट्स की, जैसे liberty, equality, right, justice, democracy, है ना, स्वतंत्रता, समानता, न्याय, अधिकार। अब ये आप अगर पूरी Political Science पढ़ेंगे, इन्हीं कॉन्सेप्ट्स के इर्द गिर्द घूमती है, यानी इसी के आर पार घूमती है। तो हमें क्या करना है, इन कॉन्सेप्ट को समझने से पहले दो यूनिट्स कवर करनी है, western political thought, Indian political thought, पश्चिमी राजनीतिक विचारक और भारतीय राजनीतिक विचारक। अब ऐसा क्यों? क्योंकि भाई आप फर्स्ट यूनिट में देखेंगे लिबर्टी, इक्वालिटी, इन सब की बात वेस्टर्न थिंकर्स ने की है, इंडियन थिंकर्स ने की है। तो यहाँ पर हमें उन्हीं थिंकर्स के व्यूज पढ़ने हैं। तो जब हमें थिंकर का ही नहीं पता, मुझे पता ही नहीं प्लेटो कौन है, एरिस्टोटल कौन है, तो उन्होंने लिबर्टी के बारे में क्या बोला, कैसे समझ में आएगा? तो स्ट्रेटेजी क्या है, पहले आप सेकेंड यूनिट पढ़ेंगे, थर्ड पढ़ेंगे, फिर फर्स्ट पे जाएंगे। फिर आपको समझना है कि ये थिंकर्स लिबर्टी के बारे में क्या कहते हैं, इक्वालिटी के बारे में क्या कहते हैं, जस्टिस के बारे में क्या कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट यूनिट में आएगा लिबरलिज्म, उदारवाद। अब उदारवाद क्या है, उदारवाद के जनक कौन है? फॉर एग्जाम्पल जॉन लॉक है। अब जॉन लॉक कहाँ पढ़ेंगे हम? वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट में। इसीलिए थॉट्स पहले पढ़ेंगे, थियोरीज बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। आपके 16 थिंकर्स वेस्टर्न थिंकर्स में है, 21 थिंकर्स इंडियन थिंकर्स। तो पश्चिमी विचारक पढ़े, भारतीय विचारक पढ़े, फिर पढ़ा राजनीतिक सिद्धांत। ये तो है इन तीनों यूनिट्स को पढ़ने की strategy. It will cover 30 to 35% of your syllabus and they are very very major and important unit. इसके बाद एक बार इन तीनों को छोड़ो, फिर आप आ जाओ नाइन्थ और टेंथ यूनिट पे, public administration, governance and public policy, लोक प्रशासन, लोक नीति। भाई एक तो बहुत ही सीधी सटीक इतना सा सिलेबस है, ये पढ़ना है और बहुत स्कोरिंग यूनिट्स है। पबएड को आप पढ़ोगे कुछ नहीं पढ़ना, इवोल्यूशन पढ़ लो, टेलर पढ़ लो, सेवन पढ़ लो, फॉलेट पढ़ लो, ह्यूमन रिलेशंस थियरी मेयो की पढ़ लो, Chester Barnard, Herbert Simon, N P Follett, Peter Drucker, खत्म। पबएड में इतना ही पढ़ना है।
इसके बाद गुड गवर्नेंस में R T I, R T E, N R H M, food policy, जन सुनवाई, सोशल ऑडिट, गुड गवर्नेंस खत्म। तो बहुत लिमिटेड सिलेबस और स्कोरिंग। और आजकल आप लास्ट प्रीवियस ईयर्स पेपर्स उठाओ, पबएड पे बहुत फोकस कर रहा है क्योंकि इसमें से क्वेश्चंस बनते बहुत हैं। थिंकर्स ने क्या बोला, थिंकर्स की थियोरीज क्या है, कॉन्सेप्चुअल भी पूछेगा, फैक्चुअल भी पूछेगा। और ये दोनों यूनिट्स हमेशा साथ में पढ़ी जाएंगी। ये मत करना नाइन्थ पढ़े फिर फोर्थ पे चले गए। नाइन्थ और tenth will always be studied in a group. इसके बाद एक ग्रुप उठा सकते हो फिफ्थ प्लस सिक्स, हमेशा ग्रुप्स में पढ़ी जाएंगी। International relations, Indian foreign policy, कुछ नहीं करना, I R उठाओ, अपना पूरा कोल्ड वॉर स्टडी करो। कोल्ड वॉर के बाद कैसे कैसे अलग अलग कंट्रीज ने अपनी इकोनॉमी को सुधारा, एलपीजी को पढ़ो। फिर उसके बाद में जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है, UN, W T O, G twenty, SAARC, ASEAN, S C O, सब पढ़ लो। इन्हीं के साथ उन्हीं सब ऑर्गेनाइजेशन में इंडिया का क्या रोल रहा, India and European Union, India and ASEAN, India and SAARC, यही कवर कर तो आधी यूनिट सिक्स साथ में कवर हो गए। अब बची आईएफपी के मेजर डिटर्मिनेंट्स और आपके इंडिया के रिलेशन दूसरी कंट्रीज के साथ, तीन कंट्रीज के साथ पढ़ने, यूएस, यूएसएसआर, चाइना। यहाँ से आपकी फिफ्थ और sixth unit cover. Again scoring unit है, बट येस ये आपके करंट अफेयर्स पे फोकस करेगी। फॉर एग्जाम्पल अभी जी ट्वेंटी हुआ तो अफ्रीकन यूनियन ने ज्वाइन कर लिया जी ट्वेंटी में, तो ये क्वेश्चन पूछ लेगा आपसे, अफ्रीकन यूनियन भी सिलेबस में है, जी ट्वेंटी भी सिलेबस में है और जी ट्वेंटी की समिट हुई भी इंडिया में, तो यहाँ से सवाल बन गया। ठीक है भाई, तो यहाँ पे हम करंट अफेयर्स पे भी फोकस करेंगे। फिर आता है आपका सेवेंथ और एट्थ कॉन्स्टिट्यूशन, लक्ष्मी का पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन पूरी की पूरी, from the historical background to the ending, चाहे फिर उसमें सेंटर का है, स्टेट का है, लोकल्स का है, उसके बाद जितनी कमीशंस बची वो सारा पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन यही कैसे वर्क करती है, for example party system, electoral reforms, ये सारा प्रोसेस इसमें राजनीतिक दल क्या है, निर्वाचन प्रक्रिया में कैसे सुधार करें हमने, सामाजिक आंदोलन क्या हुए, political processes, again in group seventh and eighth इनको करेंगे ग्रुप में स्टडी। जब आप ये सारा पढ़ लेंगे तब उठाना फोर्थ यूनिट को, बिकॉज नाम क्या है इस यूनिट का, तुलनात्मक राजनीति, तुलना करेगा। अब मान लो यहाँ तुलना करने लग गया समाजवाद पूंजीवाद, सोशलिज्म कैपिटलिज्म, तुमने यही नहीं पढ़ा तो समझ कैसे आएंगी तुलना। यहाँ पे करेगा डिपेंडेंसी थियोरी, निर्भरता सिद्धांत देगा ए जी फ्रैंक का, हमने I R E D पढ़ा, समझ ही नहीं आएगा।
आपने अगर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन नहीं पढ़ना, प्रोसेस नहीं पढ़ी, थ्योरी नहीं पढ़ी, तो ये समझ नहीं आएगा। जब सब पढ़ लोगे तो 80% इस यूनिट का ऑलरेडी कवर कर चुके होगे, सिर्फ रिवाइज करना हुआ, बचेगा 20% वो स्टडी करो। तो ये है तरीका Political Science को स्टडी करने का। आपको हर यूनिट पे दिमाग लगाना होगा कि कैसे क्वेश्चंस बनेंगे, स्मार्ट स्टडी करनी। तो इसी तरीके से और गाइडेंस के लिए और जानने के लिए जुड़े रहिए Global Teachers Academy से। Thank you.